Very very good evening to all of you dear students. तो आज क्लासेस में आपकी थोड़ी सी लेट हो गई है, लेकिन मैं पहले आपको बता दूँ कि आज की क्लासेस में जैसा कि आप सबकी डिमांड थी कि सर mathematics of finance में इतना कुछ हम लोगों ने स्टडी कर लिया है कि इसमें फॉर्मूले किसमें क्या लगाना है, थोड़ा सा वो कन्फ्यूज़न हो गया है। तो आज मैं एक पेज पर, मतलब कि एक ज़्यादा पेज पर, लेकिन सारे फॉर्मूले मैंने लिख दिए हैं आपको, जिससे कि आप इजीली उसका रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, नहीं तो आपका इस तरीके से रजिस्टर उठा करके रिवीजन करना बड़ा मुश्किल हो रहा था आपके लिए। क्लासेस अभी थोड़ी सी, आज भी आपकी पाँच वाली क्लासेस अभी सवा छः स्टार्ट हुई है, क्योंकि अभी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, मैं एडमिट हूँ, बट थोड़ा सा बीच में ऑफ लेकर के मॉर्निंग में या इवनिंग में आकर करके मैं आपको जो है एक घंटा के जब भी जैसे टाइम मिलेगा उसमें मैं आपको पढ़ा दूँगा। बस ग्लूकोज के लिए मुझे जाना पड़ता है, तो अभी इतना बड़ा कोई इशू नहीं है। लेकिन आपका जो है क्लासेस थोड़ा सा मैनेज कर लेना, कभी मे बी आपका हो सकता है कि ऑफ भी हो जाए, बट कोशिश है कि ऑफ नहीं हो। आज भी मैंने पहले काम करवा करके फिर क्लास लेने में आ गया हूँ। खाली समय बैठे हुए थे, अब एक दिन तबीयत खराब थी तो बैठे बैठे फिर ये आपके लिए एक शीट तैयार कर दी है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। हाँ जी, देखेंगे जरा क्वेश्चन आपके पास में। आ, सबसे पहले mathematics of finance में अगर आप देखेंगे बच्चे कि mathematics of finance के अंदर सभी फॉर्मूले को मैंने एक सीक्वेंस में लिख दिया है। मैं हल्का हल्का बता देता हूँ, ऑलरेडी मैंने क्वेश्चंस के साथ में सारी प्रैक्टिस और ये पूरा चैप्टर मैंने खत्म कर दिया है। लेकिन कुछ कंफ्यूजन है, खासकर एन्युटी के अंदर मैं बच्चों के अंदर कंफ्यूजन देख रहा हूँ, तो उसी चीज़ को लेकर के मैंने ये एक शीट बनाई है, ध्यान से पहले सुन लेंगे। सबसे पहले आपका स्टार्ट सिंपल इंटरेस्ट से हुआ था, बट सिंपल इंटरेस्ट से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में नहीं आते। स्टार्ट करते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट से। तो कंपाउंड इंटरेस्ट में बेसिकली क्या होता है कि कोई पैसा है और आपको इंटरेस्ट मिलेगा और एक समय के बाद जाकर के वो पैसा क्या हो जाएगा, एक समय के बाद उसको फ्यूचर वैल्यू भी आप कह सकते हो। क्लियर है? तो फ्यूचर वैल्यू के केसेस में आपके पास में फॉर्मूला मैंने बनाया क्या, S equals to, S basically किसको रिप्रेजेंट करेगा, एस यहाँ पर अमाउंट को रिप्रेजेंट करता है, और प्रिंस आपके पास में ये प्रिंसिपल जो पैसा आप स्टार्टिंग में आप रख रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, और वन प्लस आई क्या होता है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका होता है उसको अगर आप डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर देंगे, मतलब डेसिमल में अगर आप उसको लिख देंगे तो वो आपको आई के फॉर्म में आ जाता है, और raise to power N. N का मतलब होता है कि कितनी बार आप पेमेंट करेंगे, इंटरेस्ट कितनी बार चार्ज होगा। इस सेम चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि आपके पास में amount equals to P bracket one plus I, I means M, M मतलब क्या हो गया आपके पास में, आई तो पता है आपको क्या है, rate of interest divided by आप हंड्रेड कर देंगे। एम के एक साल में जितनी बार पेमेंट आपका जा रहा है उसे एम बोलते हैं। क्लियर है? तो एम से डिवाइड करेंगे और एम इंटू टी मतलब एक साल में कितनी बार पेमेंट जा रहा है और कितने साल के लिए पैसा आपने लिया हुआ है। तो कई बार ऐसे क्वेश्चंस होते हैं आपके half yearly, quarter yearly, monthly, इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पर आपको सिखाया गया अच्छे से कि रेट ऑफ इंटरेस्ट को चेंज करना होता है। खैर वो मैंने आपको सिखा दिया है, लेकिन फॉर्मूले से कैसे चलेंगे तो वो मैंने बता दिया कि अपना आई तो आप लिख ही सकते हो, एक साल में जितनी बार पेमेंट जा रहा है उससे डिवाइड कर दो, और जो आपके पास में टी है एक बार साल में जितने बार पेमेंट जा रहा है उससे मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास में इस तरीके से क्वेश्चन आपका हो जाएगा। लेकिन मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि आपका इंटरेस्ट कंपाउंडेड कॉन्टिन्यूसली भी हो सकता है, जहाँ पर हाफ ईयरली क्वार्टर ईयरली आपका नहीं रहेगा। क्लियर है जी? तो ये आपके पास में आपका रहेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपका कंटिन्यूसली वाले में क्या रहेगा, पी पी इंटू में e raise to power R into T. Clear है? आर का मतलब आपका ये एज आई यूज करना है आपको डेसिमल में, और यहाँ पर आपके पास में टी, टी टाइम। अब ई की वैल्यू आपको ई टेबल से मिल जाएगी, अगर नहीं भी मिलती है तो कोई बात नहीं, मैंने ई की वैल्यू कैलकुलेटर से निकालना आपको सिखा दिया है। अगर आप देखेंगे तो ई की वैल्यू कैलकुलेटर से कैसे निकालते हैं वो भी मैंने आपको बताया, आप वीडियोस देखेंगे उसमें आपको सब कुछ पता है। आज सिर्फ और सिर्फ मैंने आपको किस तरीके से ये शीट्स आपको तैयार करके दी है, इस पर डिस्कशन कर लेते हैं, आप रिवीजन कैसे लेंगे। बाकी आप लोगों ने क्लासेस देख ली होंगी। एस इक्वल्स टू दिस, तो यहाँ पर भी अमाउंट आप ऐसे निकालेंगे। लेकिन बच्चे कंपाउंड इंटरेस्ट में जो एक मेन क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है कि वो रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज हो जाता है, तो वहाँ पर क्या करेंगे, तो वही अमाउंट निकालना हो, प्रिंसिपल जो पैसा आप इन्वेस्ट करा, आई मतलब जो पहला इंटरेस्ट रहा आपका, वो इंटरेस्ट कितनी बार रहा, उसके बाद वन प्लस दोबारा से दूसरा इंटरेस्ट, और अगर फिर कंटिन्यूसली बाद में होता है तो ई रेस टू पावर किस रेट से कंटिन्यूसली हो रहा है, कितने टाइम तक, वो आपके पास में रहेगा। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ भी है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट से क्वेश्चन अगर कहीं से आएगा तो बच्चे वो यहीं से आएगा, यहीं से इसकी पॉसिबिलिटीज है। क्लियर है जी? इसमें से एक क्वेश्चन मैंने एग्जाम्पल के लिए, ये इंपॉर्टेंट है आपका, तो ये आपके पास में इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने एक इसके एग्जाम्पल्स भी ले लिए हैं यहाँ पर। ठीक है जी। अब एग्जाम्पल्स में आप देख सकते हैं वही क्वेश्चन है कि mister X deposit ten thousand rupees in a bank for a three years, तीन साल के लिए, offering interest at the rate of the six percent compounded half yearly during the first year. तो भैया पहले साल तो भैया हाफ ईयरली है, तो पहले साल कितनी बार इंटरेस्ट जाएगा, दो बार जाएगा, तो आपका प्रिंसिपल रहेगा वन प्लस और आई, तो एक साल में जितनी बार जाता है डिवाइडेड बाय एम, और आपके पास में एक साल तक ही रहता है तो आपके पास में दो बार दो। उसी तरीके से रेट ऑफ इंटरेस्ट और क्वार्टरली होगा आपके पास में तो चार बार जाएगा, तो चार से आप एक साल में चार बार, ई रेस टू पावर ये एक साल के लिए ही है। देन इसको सॉल्व करेंगे आपका अमाउंट आ जाएगा। तो ये आपके पास में क्वेश्चन कल से कैलकुलस आपका स्टार्ट होगा। हाँ जी, अब यहीं पर बात करते हैं प्रेजेंट वैल्यू का। तो फ्यूचर वैल्यू तो आपको पता है, कंपाउंड इंटरेस्ट में एक पैसा आज रखा तो दो साल बाद, पाँच साल बाद, दस साल बाद कितना मेरा हो जाएगा, ये होता है हमारा फ्यूचर वैल्यू, इसको कंपाउंड इंटरेस्ट भी बोलते हैं। बात करते हैं प्रेजेंट वैल्यू क्या चीज होती है। तो एक पैसा मैंने आज क्या रखा वो मुझे बिल्कुल पता नहीं है, लेकिन एक समय के बाद इतना हो जा रहा है, एज अ अमाउंट मुझे पता है, मुझे प्रिंसिपल नहीं पता। तो पीछे से उस वैल्यू को हमें आगे वापस लौट करके पीछे लेकर आना पड़ेगा वैल्यू को, उसे हम प्रेजेंट वैल्यू बोलते हैं।
इसमें कुछ नहीं करेंगे, फॉर्मूले में कोई चेंज ही नहीं आया, बस इसमें एक चेंज आएगा कि पावर आपके पास में माइनस में हो जाएगा। अब पावर जब पॉजिटिव हो तो कैसे कैलकुलेटर पर निकालते हैं, कैलकुलेटर पर, और पावर जब आपका नेगेटिव हो तो उसको कैसे हम कैलकुलेटर पर निकालते हैं, ये मैंने आपको बता दिया था। तो ये प्रेजेंट वैल्यू हो गया, और प्रेजेंट वैल्यू अगर कंटिन्यूसली में अगर आपको फाइंड करना है तो वही आपके पास में एस, आपको पता है ना एस क्या है आपके पास में, एस आपका एज अ अमाउंट है, मेरी बात समझे, लिखा हुआ है दस the present value of S, तो एस क्या है आपका, एस एज अ अमाउंट है। तो यहाँ पर कंटिन्यूसली में आपका ये फॉर्मूला आपका रहेगा। क्लियर है जी? हाँ जी। अब nominal and effective rate of interest, इसकी अगर मैं बात करता हूं तो दस the effective rate of, uh, interest, effective rate of interest क्या होता है, आप video देखिएगा। अब मैं video में सारे के सारे में क्या कर रहा हूं तो आपको कंफ्यूजन ना हो, तो video में, आ, सबके टाइटल में लिख रहा हूं कि इस video में क्या पढ़ाया गया, इस video में क्या पढ़ाया गया है, जिससे कि आप video को ओपन किए बिना ही ऊपर से आप देख कर करके आप इजीली आप उसको आइडेंटिफाई कर लोगे कि इस video के अंदर क्या आपको मिलने वाला है। ठीक है, तो इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका बेसिकली क्या होता है कि एक दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट है, मान लो एग्जाम्पल के लिए, छोटा सा एग्जाम्पल समझाता हूं मैं, दस परसेंट, ये सब चीज़ मैं पढ़ा चुका हूं, थोड़ा सा आपको फॉर्मूला रिवाइज करवा रहा हूं, एक शीट है, आप एग्जाम में या घर पे आप बस इसी फॉर्मूले को रिवाइज करके आप टेन से प्रैक्टिस करना। टेन परसेंट आपका, तो दो साल के लिए, तो पहले साल दस परसेंट तो मुझे मिलेगा मिलेगा, नेक्स्ट ईयर पहले साल मान लो मेरा प्रिंसिपल क्या है, हंड्रेड है, मुझे पहले साल दस परसेंट अगर मिल गया तो मेरे, मुझे तो एक सौ दस हो गया ना मेरे पास में, फिर दस परसेंट मुझे, मुझे नए फिगर का मिलेगा, तो इसका मुझे कितना मिल गया, ग्यारह मिल गया, तो मेरे पास में एक सौ इक्कीस हो गया। तो जो सौ की चीज़ थी वो मेरे पास में एक सौ इक्कीस हो गया। तो बेसिकली देखा जाए तो मेरे अंदर बीस परसेंट का इंक्रीमेंट नहीं हुआ है, मेरे अंदर कितने परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है, मेरे अंदर जो है इंक्रीमेंट वो इक्कीस परसेंट का हुआ है। तो ten percent rate of interest for two years के लिए इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट इक्कीस परसेंट है। तो दस परसेंट का मैं दो साल का ब्याज दूं और इसका इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट मैं कह सकता हूं कि इक्कीस परसेंट में ब्याज दूं, बात बराबर ही है, जाएगा उतना ही पैसा, मिलेगा उतना ही पैसा, तो इसको इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं। क्लियर है जी? तो इसके लिए मैंने आपको फॉर्मूला यहाँ पर दे दिया है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट इफेक्टिव, तो आपके पास में वही करना है कि वन प्लस रेट, प्रिंसिपल का कोई यूज ही नहीं है, और आई मतलब एक साल में जितनी बार आप इंटरेस्ट दे रहे हैं एम, और आपके पास में एम इंटू एन। क्लियर है? कि एक साल या फिर टाइम होना चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे टाइम, क्योंकि एक साल में कितनी बार दे रहे हैं आप टाइम, माइनस वन कर देना बस, आपका इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा। कॉन्टिन्यूसली वाले केसेस में आपका इस तरीके से आ जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको एग्जाम में फंसा सकता है। क्या आप मनी, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने आपको पहले से ही यहाँ पे मार्क कर दिया है।
अब money lender charges the interest at the rate of ten paisa per rupees per month payable in the advance. तो बच्चे एडवांस का मतलब आपके पास में टेन पैसा मिल रहा है पर रुपीज मिल रहा है। तो जब एडवांस में दस पैसा दे दिया मेरे को, अगर आपने, मैंने आपसे एक रुपया उधार लिया, उसमें दस पैसा मैंने आपको दे दिया, तो आपका यूज तो मैंने कितना करा, नब्बे पैसा यूज करा ना, तो दस पैसा मैंने आपके नब्बे पैसे पे दिए हैं। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट ऐसे निकालोगे आप वन बाय नाइन, ना कि आप टेन बाय हंड्रेड करोगे। यहाँ पेपर में मुझे मालूम है कि एग्जाम वालों में बच्चे गलती करते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के फॉर्म में मैंने ये डाल दिया है, इसका आपको खासकर ध्यान रखना है। क्लियर है जी? हाँ, सिंकिंग फंड के भी क्वेश्चंस करेंगे, प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चंस करेंगे, सब करेंगे आज की क्लास में। बस थोड़ा फॉर्मूला रिवाइज कर दूं मैं आपको। अब the present value of an discount, तो डिस्काउंट की प्रेजेंट वैल्यू आपके पास में किस तरीके से आप निकाल सकते हो कि बेसिकली डिस्काउंट कितना आपका गया है, तो कुछ उसका फॉर्मूला ये आपके पास में रहा। और यहाँ पर डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन में तीन मेथड थे जो मेनली आपके एग्जाम में आता है, तो वो मैंने डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड या कांस्टेंट परसेंट, परसेंटेज मेथड बताया, जहां पर आपके पास में सी कितने का सामान कितने की मशीनरी आप खरीद कर लाए थे, वन और आर, आर व आई आप एक ही बात है, यहाँ पर आई आप इसको यूज कर सकते हैं रेज टू पावर एन, और ये आपके पास में एस अमाउंट कि आपके पास में स्क्रैप वैल्यू क्या बचेगी। क्लियर है जी? अब बात करते हैं भैया एनुटी के ऊपर। एनुटी के ऊपर बड़ा भवंडर मचा हुआ था आपके अंदर कि एनुटी में से रिलेटेड आपको डाउट था कि सबसे पहले आप क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई भी नहीं कर पा रहे थे कि ये एनुटी ऑर्डिनरी एनुटी का क्वेश्चन है, एनुटी ड्यू का क्वेश्चन है या डेफर्ड एनुटी का क्वेश्चन है। तो बच्चे यहाँ पर भी कंफ्यूजन थे, तो सबके डेफिनेशन के साथ में मैंने यहाँ पर फॉर्मूले में चला दिया है। क्या एनुटी बेसिकली आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तीन टाइप की आपकी एनुटी जो है आपके एग्जाम्स को देखा जाए तो ये तीन तरीके की एनुटी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ठीक है, क्लियर है? आइए, तीन एनुटी है आपका, ऑर्डिनरी एनुटी, एक आपका एनुटी ड्यू है और एक डेफर्ड एनुटी है। ऑर्डिनरी एनुटी क्या है, बात इसी करते हैं। सबसे पहले एनुटी क्या है ये बात समझ लीजिएगा। कोई एक इक्वल पेमेंट अगर आपका हर बार जा रहा है, अब वो टाइम ड्यूरेशन कुछ भी हो सकता है, वो एक महीने का भी हो सकता है, वो छह महीने का भी हो सकता है, वो तीन महीने का हो सकता है, वो एक हर एक साल का भी हो सकता है। मतलब इक्वल टाइम पीरियड पर इक्वल पेमेंट अगर आपका जा रहा है तो ये हो गया एन्युटी। क्लियर है? अब बात करते हैं ऑर्डिनरी एन्युटी क्या होता है। तो जब भी हम किसी से पैसा उधार लेते हैं तो दो में से कोई एक बात डिसाइड होती है, ये कि मैं आपसे उधार ले रहा हूं तो मैं उधार लेते समय पर ही इंटरेस्ट आपको दे दूंगा स्टार्टिंग में, और एक ये होता है कि जब मैंने पैसा उधार लिया तो जब वो पीरियड एंड होगा तो उस पीरियड के एंड में मैं लूंगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे एक लाख रुपए दस परसेंट पर उधार ले रहा हूं तो अगर मैं स्टार्टिंग में मुझे उसका इंटरेस्ट देना है तो आप मुझे क्या करेंगे, एक लाख का दस परसेंट दस हजार रुपए आप ब्याज काट के नब्बे हजार ही देंगे मुझे।
और अगर एंड की बात करूँगा तो आप मुझे पूरा एक लाख रुपए दे दोगे और इस साल का जब अंत आएगा, जब इस साल का एंड होगा, तो वहाँ पर मैं जाकर के आपको दस हज़ार रुपये ब्याज दूँगा। क्लियर है? तो जब किसी भी टाइम पीरियड के एंड पर इंटरेस्ट क्रिएट हो रहा है तो इसको हम ऑर्डिनरी एन्युटी कहते हैं। क्लियर है? अब ऑर्डिनरी एन्युटी क्या कहता है? First payment of which is made at the end of the first payment, her payment के एंड में होता है। अब इसमें क्या है एन्युटी के अंदर आपके पास में, बेसिकली एन्युटी में सबसे पहले मैं अमाउंट ऑफ ऑर्डिनरी एन्युटी बता रहा हूँ। अब सवाल यह है कि सर ये अमाउंट ऑफ ऑर्डिनरी एन्युटी क्या है? मान लो आपको पता होना चाहिए, आप ये देखिएगा कि आपने रिकरिंग डिपॉजिट आपने शायद बैंक में किया होगा, नहीं तो नाम सुना होगा आपने आरडी के बारे में। क्लियर है? एक आरडी होता है। आरडी क्या होता है कि आप बैंक में आपके पास में शेड्यूल नहीं बन पाता डिपॉजिट की, आपकी हैबिट नहीं है, तो आपने अपने बैंक में पोस्ट ऑफिस में आपने एक आरडी अकाउंट ओपन करवाया, जिसमें आपने कमिटमेंट करा कि हम जो है हर महीने दो हज़ार रुपये इस बैंक में डिपॉजिट करेंगे, हर महीने दो हज़ार रुपये। तो आप इस महीने दो हज़ार रुपये और आपने इस तरीके से जो है आप मान लीजिए दो साल का आपने आरडी खोला, तो अब दो साल के बाद वो दो हज़ार रुपये कितना हो जाएगा? तो ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं है कि एक महीने में दो हज़ार तो साल में चौबीस हज़ार और दो साल में अड़तालीस हज़ार रुपये, तो इसका मतलब तो बिल्कुल नहीं अड़तालीस हज़ार रुपये हो जाएगा। भैया आपको ब्याज भी तो मिलेगा, लेकिन जब आपको ब्याज मिलेगा तो फर्स्ट वाले पर पूरा आपको चौबीस महीने तक आप बैंक ब्याज देगी, बट सेकंड वाले आप जो डिपॉजिट पर चौबीस महीने का ब्याज नहीं देगी ना, सेकंड वाले पे तो आपको उन्नीस महीने का ही ब्याज देगी, क्योंकि वो तो आपका दो साल में उन्नीस महीने ही बैंक ने यूज किया है ना, उसको तो आपने सेकंड और थर्ड आप जब डिपॉजिट करवाओगे तो उस पर तो बैंक आपको अट्ठारह महीने का ही तो ब्याज देगी। तो इस तरीके से आपके पास में इस तरीके का कैलकुलेशन करना कि फर्स्ट महीने पे इतना, इस पे इतना, तो कुल मिलाकर के आपका अमाउंट कितना हो जाएगा दो साल के बाद अगर आप दो हजार रुपये हर साल डिपॉजिट करते हो, तो उसका फॉर्मूला है अमाउंट ऑफ ऑर्डिनरी एन्युटी कहते हैं, या फ्यूचर वैल्यू ऑफ आपका एन्युटी भी कहते हैं। तो यहाँ पर आपके पास में एन नंबर ऑफ पेमेंट्स की कितनी पेमेंट्स करेंगे, आर ईच पेमेंट ऑफ और या इंस्टॉलमेंट, और आई आप रेट ऑफ इंटरेस्ट को जब आप हंड्रेड से डिवाइड करेंगे एस अमाउंट। तो इसका फॉर्मूला बड़ा सिंपल और बेसिक फॉर्मूला है। अमाउंट का फॉर्मूला जो पहले था वही फॉर्मूला अभी भी है। अमाउंट का फॉर्मूला पहले क्या था, S equals to R bracket one plus I raise to power N, यही था ना। थोड़ा सा चेंज हो गया यहाँ पर, क्या चेंज हो गया आपको पता है, ये बस वही फॉर्मूले से कनेक्ट करें, दिस वन क्लियर है, ये आ गया, क्लियर है, ये आ गया, ये आ गया, ये चेंज हो गया आपका, क्लियर है जी। तो ग्रीन कलर में जो मैंने बताया वही चेंज हुआ अमाउंट का। जो कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला था उसी की आप हेल्प ले लेंगे, लेकिन जो ग्रीन कलर से आप देख रहे हैं ये कुछ आपके चेंजेस होकर के इसमें आए। तो आप कभी भी, कभी भी आपको कोई आप डिपॉजिट्स करवा रहे हो हर महीने, तो एक समय बाद वो ऐसा अमाउंट क्या हो जाएगा, एग्जाम में आता है तो उसका फॉर्मूला आप यहाँ पर ये लगा देंगे। क्लियर है जी, कोई डाउट? और यहाँ पर थोड़ा नीचे चला गया, हाँ ये देखें जरा। अब यहाँ पर अगर यही एनुटी मेरा पास में अगर कंपाउंडेड एनुअली या फिर क्वार्टरली हाफ ईयरली नहीं है, यही एनुटी अगर मेरे पास में यहाँ पर कॉन्टिन्यूसली है तो वहाँ पर फॉर्मूला क्या लगेगा उसका देख लीजिएगा। कॉन्टिन्यूसली वाले में आर अपॉन आई, आर मतलब जो आप हर एक पेमेंट कर रहे हो, डिपॉजिट कर रहे हो, अपॉन आई मतलब जो आपका इंटरेस्ट है, और e raise to power I into T, time है जितने समय के लिए, और माइनस वन। सिंपल फार्मूला है, और ई की वैल्यू निकालना मैंने आपको video में दिखा दी है, आप देख लीजिएगा, मैं video पे मार्क भी कर दूंगा बहुत जल्दी। क्लियर है जी? प्रैक्टिस के लिए सचिन आप जो है टेन ईयर में से आप ले लीजिए, उसमें से क्वेश्चन प्रैक्टिस करिए, क्योंकि उसकी तो आपको नीड होगी होगी। अब बच्चे ये बात तो एक अलग था कि मैं जमा करवा रहा हूँ, आने वाले समय मेरा पैसा कितना बन जाएगा विद इंटरेस्ट, उसको हम अमाउंट ऑफ एन्युटी कहते हैं। अब दूसरा सवाल ये है बच्चे, क्या एक सवाल ये है, फॉर एग्जाम्पल मैंने कोई चीज़ किस्त पर ले लिया और मेरी किस्त बांध दी कि भैया आपको पाँच हज़ार रुपये हर साल आपको इंटरेस्ट देना है, या पाँच हज़ार रुपये आपको हर मंथ इंटरेस्ट देना है, मेरी किस्त बांध दी, तो मेरी हर किस्त के अंदर तो ब्याज भी तो मैं पे कर रहा हूँ। वो एक अलग बात है कि मेरे इंस्टॉलमेंट कुछ इस तरीके से बांधी उन्होंने कि हर बार मैं क्या कर रहा हूँ, हर बार मैं इक्वल पेमेंट कर रहा हूँ। आप मोबाइल फ़ोन लेते हैं, आपने लिया भी होगा, इंस्टॉलमेंट पे भी लिया होगा, तो और आपका मान लो हर आ, आपका पाँच हज़ार रुपये के पर मंथ के हिसाब से छः महीने का आपका इंस्टॉलमेंट बांध दिया, तो छः महीने का कितना हो गया आपका, छः महीने का आपका तीस हज़ार रुपये यहाँ पर हो जाता है। बात समझे, क्लियर है? तो आप देखेंगे कि वो तीस हज़ार रुपये आपने पे तो कर दिया, लेकिन आपकी चीज़ वो मोबाइल तीस हज़ार की नहीं होगी बच्चे, वो मोबाइल आपका पच्चीस छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये का होगा। वो आपने क्या करा, हर महीने आपने बोला कि हम एक एक महीने करके देंगे, तो उन्होंने क्या करा, हर महीने किस्त बांध दी, लेकिन हर महीने जो किस्त दे रहे हो उसमें इंटरेस्ट है। ये मेरी video में अच्छे देखिएगा, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी क्या होता है, बड़े डिटेल में मैंने एग्जाम्पल के साथ बताया है आपको। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर कहानी क्या है कि इस बार मैं पेमेंट कर रहा हूँ, मैं हर इंस्टॉलमेंट की पेमेंट कर रहा हूँ, बट वो एज अ सेविंग नहीं कर रहा कि एक समय के बाद मुझे अमाउंट मिलेगा। इस बार मैं विद इंटरेस्ट हर इंस्टॉलमेंट की पेमेंट कर रहा हूँ, हर इंस्टॉलमेंट इक्वल है। तो बेसिकली अगर मैं उसको इंस्टॉलमेंट वाइज पेमेंट ना करके अगर मैं डाउन पेमेंट ही कर देता या सारा कैश में दे देता तो उसमें इंटरेस्ट नहीं होता, देना होता, तो विदाउट इंटरेस्ट वो पैसा मुझे वो कितने का पड़ता, मतलब इसी को बोलते हैं प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी, कि उसमें से उस इंस्टॉलमेंट में से आप इंटरेस्ट हटा करके बात करो, तो वो आप कैसे निकालोगे। यहाँ पर आपके पास में एक फर्क आ गया, देखिए क्या, जो वन आपका यहाँ पर माइनस में था, वन यहाँ पे माइनस में था, अब वन पहले माइनस में होगा।
अब वन पहले माइनस में होगा। प्रेजेंट वैल्यू में आप पहले भी आए थे और अभी भी आए हो, पावर हमेशा नेगेटिव होती है, ये ध्यान रखिएगा, छोटी चीजें भूलिएगा मत। और डिवाइडेड बाय आई, तो बस पहले आपका माइनस वन था, अब वन माइनस है, और पावर पहले एन था, अब माइनस में हो, क्योंकि प्रेजेंट वैल्यू में तो माइनस में होता है, बस इसका फर्क हो गया, आपको ये भी ध्यान रहेगा। क्लियर है जी, बात समझ गए। और यहाँ पर अगर आपका कंटिन्यूसली वाले केस में अगर आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, कंटिन्यूसली वाला केस है, लिखा होगा क्वेश्चन के अंदर आपका कंटिन्यूसली, ठीक है। तो इस केस में आपके पास में जो आप हर इंस्टॉलमेंट पे कर रहे हो divided by I one minus e raise to power minus I into में एन, कितनी बार आप पे कर रहे हैं। तो सारे फॉर्मूले आपके पास में एक जगह पर आ गए। आपको पहले पता लगा कि ऑर्डिनरी एन्युटी क्या होता है। अब एन्युटी ड्यू क्या होता है बच्चे? एन्युटी ड्यू का मतलब होता है आपका, या फिर एन्युटी ड्यू भी कहते हैं, या फिर इसको ये भी कहते हैं कि जब भी आप कोई पैसा, आ, उधार लेते हो या किसी को उधार देते हो तो उसी समय पर स्टार्टिंग में ही, बिगिनिंग में ही इंटरेस्ट ले लेते हैं आप, तो इसको एन्युटी ड्यू कहते हैं। An annuity due is on an annuity in a which is the payment are made on the beginning of the each, uh, rent period, मतलब ईच जो है पेमेंट पर स्टार्टिंग में ही आप उसको पे करते हैं। तो यहाँ पर आपके पास में, uh, अमाउंट ऑफ, uh, ये आपके पास में क्या हो गया, अमाउंट ऑफ एन्युटी ड्यू का फॉर्मूला हो गया आपका, किसका, अमाउंट ऑफ एन्युटी ड्यू का फॉर्मूला हो गया आपके पास में। अमाउंट ऑफ एन्युटी ड्यू का फॉर्मूला ये है कि कोई पैसा है और जिसपे इंटरेस्ट आप बैंक ने आपसे कहा कि आप पैसा रखोगे हम आपको आज ही इंटरेस्ट दे देंगे, स्टार्टिंग में दे देंगे, तो हम रखते गए रखते गए, एक समय बाद वो पैसा कितना हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके पास में बस कुछ भी नहीं है, सेम फार्मूला है, पहले भी यही था, R bracket one plus I minus one upon I ratio N, बस एक चीज़ का फर्क आ गया इसमें, किसका आपका कुछ इसका फर्क आ गया, एन प्लस वन हो गया। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो बस यहाँ पर इतना ही आपका फर्क आएगा और बाकी कोई फर्क नहीं आएगा। क्लियर है जी, समझ गए? और इस तरीके से आपके पास में present value of, uh, annuity due में भी, अगर आपके एन्युटी ड्यू का क्वेश्चन है, प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हो अगर आप, तो इसमें भी आप क्या करेंगे कि one minus one plus I raise to power minus ये एन माइनस वन और अपॉन में आई। तो यहाँ पर फॉर्मूला सेम रहेगा, प्रेजेंट वैल्यू जो पहले था वन माइनस दिस और आई अपॉन, बस यहाँ पर माइनस का पावर था, बस यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, यहाँ पे प्लस वन और यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा, लेकिन एन्युटी ड्यू का सवाल है, ये ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। हाँ जी चलिए, amount of the deferred annuity. अब आइए बात करते हैं डेफर्ड एन्युटी क्या होता है। डेफर्ड एन्युटी के क्वेश्चन में क्या होता है कि मैंने प्रॉमिस करा कि मैं आपको दस इंस्टॉलमेंट दूँगा और शुरू के तीन इंस्टॉलमेंट में मेरे फेल हो गए, ठीक है, मैं शुरू के तीन इंस्टॉलमेंट आपको दे ही नहीं पाया और फिर मैंने, अ, या चौथा इंस्टॉलमेंट मैंने देना शुरू करा, तो इसमें डेफर्ड पेमेंट हो गया ये, जहाँ पर कुछ इंस्टॉलमेंट शुरू के फेल हो जाते हैं। तो इस केस में डेफर्ड पेमेंट में आपको क्लियरली मेंशन होगा। अभी क्वेश्चन लेंगे हम इसके कि डेफर्ड एनुइटी का क्वेश्चन के जो है क्वेश्चंस मैंने लिखे हुए हैं यहाँ पर, ये कुछ क्वेश्चंस है डेफर्ड एनुइटी के, अगर आप देखेंगे present value of deferred annuity भी है और कुछ टेन ईयर में से कुछ क्वेश्चंस भी है जो कि अभी पिछले दो सालों में से क्वेश्चंस आए हुए हैं, उसी क्वेश्चन है। सिंकिंग फंड के भी क्वेश्चन है। हाँ जी, तो डेफर्ड एनुइटी में कुछ नहीं करना, जो आपके एनुइटी, अ, अमाउंट ऑफ एनुइटी का जो आपका फॉर्मूला था, अमाउंट ऑफ ऑर्डिनरी एनुइटी का जो फॉर्मूला था, वही सेम फॉर्मूला आपको डेफर्ड ऑफ एनुइटी का होगा, अमाउंट ऑफ डेफर्ड एनुइटी का फॉर्मूला होगा। तो ये फॉर्मूला किसका है, ये फॉर्मूला आपका हो गया amount of, amount of deferred, deferred annuity का फॉर्मूला हो गया, सेम फॉर्मूला जो ऑर्डिनरी एनुइटी का फॉर्मूला था वही फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई होगा। ठीक है, अब बात करते हैं, अ, जैसे क्वेश्चन भी देख लेते हैं इसका, एक क्वेश्चन ही देख लेते हैं, खैर यहाँ पे था ना, हम्म, ये रहा अमाउंट ऑफ डेफर्ड एनुइटी। अब present value of amount of deferred, अभी क्वेश्चन में क्लियर होगा डेफर्ड एनुइटी के क्वेश्चन आते कैसे हैं। प्रेजेंट वैल्यू ऑफ, कई बार बोलेगा कि भैया मैं तीन पेमेंट देने में फेल हो गया, उसके बाद पेमेंट देना मैंने शुरू करा, अगर मैं इसको कैश पेमेंट करता तो कितना करता, तो बेसिकली क्या पूछ रहा है आपसे, प्रेजेंट वैल्यू पूछ रहा है। तो प्रेजेंट वैल्यू में आपके पास में फॉर्मूला क्या रहेगा, ये तो आपको पता है कि वन माइनस आपके पास में one plus I raise to power minus N, ये आप तो लिखेंगे लिखेंगे, क्लियर है, जो कि आपका प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला ये तो बताया था मैंने आपको, ये तो बताया था प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला। इसमें बस एक चीज चेंज हो जाएगा, क्या, one plus I raise to power minus M, ठीक है। तो आपके पास में यहाँ पर एम और एन क्या है, सवाल ये है कि भैया एम क्या है और एन क्या है। तो बच्चे जितनी पेमेंट आपने फेल कर दी है ना, जितने पेमेंट के बाद आपने देना स्टार्ट करा, एम फर्स्ट पेमेंट अगर तीन साल बाद दे रहे हो या चौथा पेमेंट दे रहे हो, जो फर्स्ट पेमेंट कर रहे हो वो आपका एम है, उसमें से फर्स्ट पेमेंट पाँच पेमेंट, पांचवी पेमेंट आपने फर्स्ट करी है तो पाँच माइनस एक, क्लियर है जी। तो मतलब कि क्या हो जाएगा, एन इक्वल्स टू चार हो जाएगा, एम इक्वल्स टू। और एन क्या है कि जितने समय के लिए आपने प-, जितने पेमेंट का प्रॉमिस करा था उसमें से आप एम माइनस कर दो, वो एन हो जाएगा। मैं क्वेश्चन में बताऊँगा कि आपका एम क्या है और एन क्या है। सवाल आइए सवाल देख लेते हैं इसके ऊपर, है ना। पहले एक चीज और देख लीजिएगा, कई बार है ना अभी तक तो आपका इंस्टॉलमेंट बंधा हुआ था तो कह रहा था कितना अमाउंट हो जाएगा, या इंस्टॉलमेंट बंधा हुआ था तो क्या प्रेजेंट वैल्यू होगी, इंटरेस्ट हटा के बात करो। कई बार सवाल आपके पास में ऐसा आ जाएगा लोन के ऊपर कि आपके पास में, आ, एक एक कोई चीज उधार ले रहे हो और उसके इक्वल इंस्टॉलमेंट बनानी है, तो इंस्टॉलमेंट कैसे बनाओगे, एनुअल इंस्टॉलमेंट कैसे बनाओगे आप? तो इंस्टॉलमेंट बनाने का सिंपल तरीका आपके पास में ये है, ये दिस वन। इंस्टॉलमेंट बनाने के ऊपर सवाल कई बार पेपर में आता है। तो इंस्टॉलमेंट कभी बनवाना तो पी, पी मतलब कि जो आपने उधार लिया या जितने का सामान था, आई जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है अपॉन में वन माइनस जो चीज़ हम ऊपर लिखते थे वो चीज़ हम अब नीचे कर रहे हैं। क्लियर है? इसको आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है जी, क्लियर है। तो बस रिवर्स हो गया, पी इंटू में हम वन माइनस दिस वन जो प्रेजेंट वैल्यू में करते थे ऊपर उसको पलट दिया, बाकी सेम है। फॉर्मूले को इंटरलिंक करके बार बार रिवाइज करोगे तभी बात बनेगी, पेपर में तो कंफ्यूज जाओगे। लेकिन अब इस जो मैंने बनाया इसको पेपर में लेके मत चले जाना। हाँ जी आइए सवाल करते हैं इसका। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन बच्चे अब आपको ये समझ में आया, पहले बताइए शीट से सेटिस्फाइड है जो आपके लिए फॉर्मूले की एक सिंगल शीट आपको दी गई है, बताइए इससे सेटिस्फाइड है या नहीं है? काफी स्टूडेंट की डिमांड थी कि सर आप फॉर्मूले की अब क्लियरिटी हो गई ना आपके फॉर्मूले के बीच में कि क्योंकि बाकी, बाकी तो चैप्टर आपका स्ट्रेट था थोड़ा सा, इसमें ज़्यादा फॉर्मूले थे, तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। आपके पीडीएफ दे देंगे और इस पीडीएफ को आ, जो भी बच्चे क्लासेस देख रहे हैं एप्लीकेशन पे आप जाएंगे, इस पीडीएफ में आप सबके लिए अवेलेबल रहेगा, पेड वालों के लिए रहेगा रहेगा, सबके लिए रहेगा पीडीएफ, लेकिन एप्लीकेशन पे ही ये स्टडी मटेरियल मिल जाएगा और पेड वालों को तो आपका जो बैच है उसमें ही मिल जाएगा। क्लियर है? और पेड वाले को मैं इस पीडीएफ की तो मैं एक्सेस भी दूंगा कि वो डाउनलोड कर सकता है अपने फ़ोन में, ताकि जब मर्जी उसको सोते उठते बैठते रिवीजन करना और रिवीजन कर सकता है। तो पेड वाले को मैं डाउनलोड का यहाँ पर परमिशन दे दूंगा कि वो इसको डाउनलोड जो है कर सकता है। डाउनलोड तो आप वैसे भी कर सकते हैं, बट डाउनलोड करके मतलब कि बाहर निकाल सकते हो एप्लीकेशन से, वो वाली परमिशन आपको मिल जाएगी। क्लियर है जी? चलिए अब मेरे पास क्वेश्चन क्या है कि फाइंड, मैं आपसे सवाल बता रहा हूं कि डेफर्ड एन्युटी का सवाल आता कैसा है। Find the amount of the deferred annuity of the rate three thousand two hundred rupee payable for the end of the every six month, the first being paid at the end of the year. The money is uh, which 15% per annum compounded semi annually. तो uh, यहाँ पर टाइम पीरियड आपकी सिक्स मंथ एंड क्वेश्चंस में कुछ तो गड़बड़ हो है, मैं क्वेश्चन चेक कर लेता हूँ, रुक जाओ एक मिनट का समय दो।
हाँ जी देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, for the 10 year the first payment paid off at the end of 2 years the money is worth the 15% per annum the compounded semi annually. तो आप देख रहे हैं कि हर 6 महीने में, हर 6 मंथ में मुझे क्या करना है, एक इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करनी है। लेकिन फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ही मैंने 2 साल के एंड में करा और हर 6 मंथ के एंड में मुझे इंस्टॉलमेंट पे करना था, बट मेरे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट ही कब जा रही है, 2 साल के एंड में जा रही है। और इस तरीके से मैंने 10 साल के लिए पैसा लिया हुआ है, तो कुल मिलाकर के मेरा अमाउंट ऑफ डेफर्ड एन्युटी क्या होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे वो अमाउंट ऑफ डेफर्ड एन्युटी का क्वेश्चन हो या फिर अमाउंट ऑफ ऑर्डिनरी एन्युटी का सवाल हो, सेम फॉर्मूला लगेगा जैसे यहाँ पे लगेगा। तो आइए आर, आपके पास में आर आपका ईच इंस्टॉलमेंट क्या है, 3200, क्लियर है। और आई की बात करते हैं तो सबसे पहले आपके पास में रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो आपके पास में है 15%, क्लियर है जी। और रेट ऑफ इंटरेस्ट 15% है और आपके पास में हर 6 मंथ में चार्जेबल है, जो एम कहते हैं इसको हम, हर 6 मंथ में चार्ज है, तो डिवाइडेड बाय हम क्या करते हैं 12, तो मतलब कि 1/2, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट को मैं करूँगा 1/2, तो 15/2% हो गया। अब इसी को जब मैं आई के फॉर्म में लिखूँगा तो 15/2 और परसेंट की जगह पे क्या हो जाएगा, 200 हो जाएगा, क्लियर है जी। और मेरे पास में, अ, एन, एन इक्वल्स टू कितने साल के लिए है, 10 साल के लिए, और हर साल हमें 2 इंस्टॉलमेंट देनी होती है, 10 साल में कितनी होगी, 20 इंस्टॉलमेंट होगी, एन हो गया। बस फॉर्मूला अप्लाई करना है, S equals to R, R क्या है मेरे पास में 3200 है, और ब्रैकेट 1 प्लस आई, आई हम सॉल्व करेंगे यहाँ पर, तो पंद्रह बटे दो सौ, फिफ्टीन बाय टू हंड्रेड, तो क्या है आपका zero point zero seven five और this one raise to power N, N क्या है ट्वेंटी माइनस एम, इससे मतलब नहीं है कितनी पेमेंट इसने स्टार्टिंग में नहीं ली, डिवाइडेड बाय क्या आपका आई हो गया zero point zero seven five this one same. अब सॉल्व कैसे करेंगे आपको मैंने ऑलरेडी क्लासेस में बता रखा है, अच्छे से सॉल्व करवा रखा है, उसको आप देख लीजिएगा, ठीक है जी। अब यहाँ पे थोड़ा चेंज आ जाता है, ये क्वेश्चन सेम है, हो जाएगा। An, uh, annuity consist of the 8 annual payment, तो यहाँ पर एन मतलब कि क्या है, 8 पेमेंट करना है। Payment of rate the 1500 rupees each, तो आपके पास में आर क्या है, आपके पास में आर fifteen rupees, fifteen hundred each है। The first being made up at the end of the 5 year, मतलब 8 पेमेंट करना है 5 साल के बाद, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Find the amount of this annuity if money worth is 6%, तो आई इक्वल्स टू क्या है, कंपाउंडेड एनुअली, तो 6%, तो आपके पास में आई क्या आ जाएगा, सिक्स बाय हंड्रेड, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स। क्लियर है जी? फॉर्मूले में अप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व कैसे करते हैं, लॉग कैसे निकालते हैं, video देखिएगा। और आपको लॉग तो कैसे लिखना है और लॉग टेबल में कोई गलती ना हो तो कैलकुलेटर का यूज़ कैसे करना है, कैलकुलेटर का यूज़ करना ही मैंने बताया हुआ है। क्योंकि जब भी पावर पॉजिटिव होता है तो multiply and equals to plus one times तक जाता है, और जब भी पावर माइनस में होता है तो डिवाइड इक्वल्स टू कितनी टाइम्स तक जाता है, जितने होते हैं पावर उसमें प्लस टू टाइम्स तक जाता है। तो ये बातें मैंने डिस्कस कर रखी है, आप प्लीज़ क्लास जरूर देखिएगा क्योंकि ये एक घंटे का काम नहीं है, ये रिविजन क्लासेस है। रिविजन मतलब कि आपको मैंने, अ, मेमोराइज कर लेना है आपको एक बार में चीज़ें। हाँ जी, अब यहाँ पर फर्क पड़ जाता है, यहाँ पर बच्चों को कंफ्यूजन है, पेपर में यहाँ से सवाल आ रहे हैं। क्या है देखिए क्वेश्चन बच्चों यहाँ से क्या आ रहे हैं, find the present value of the sequence of the annual payment of the rate fifteen hundred rupees each. चलिए इसमें कोई डाउट नहीं है कि आर इक्वल्स टू कितना है, फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज है, इसमें कोई डाउट नहीं है। First being made up at the end of the six year, six जब भी प्रेजेंट वैल्यू निकालना होता है ना आपको, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी, तो यहाँ पर आपके पास में एम क्या होता है, फर्स्ट पेमेंट जब होता है ना उसमें माइनस आप वन कर दो, फिक्स है, तो आपके पास में एन क्या हो गया, सिक्स हो गया, एम सॉरी एम आपके पास में क्या हो गया, सिक्स हो गया। And the last of the end the sixteen years, बात सोलह साल की कर रहा है, if money is the worth seven percent effective, ये एनुअल पेमेंट है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। अब एन कैसे निकालेंगे, एन टोटल पेमेंट कितनी करनी थी सोलह, उसमें से आप माइनस कर दो एम, सिक्सटीन माइनस कर दो आप एम, तो कितनी होगी टेन। बात समझ गए? हाँ जी, ये देखिए, ये देखिए जरा, तो आपके पास में आर तो इंस्टॉलमेंट है, एम क्या है कि फर्स्ट पेमेंट जितने समय के बाद कर रहे हो उसमें माइनस वन, ठीक है, और आपका एन क्या है, एन आपके पास में जितनी पेमेंट करनी थी उसमें से आप एम माइनस कर दो, आपके पास में क्या आ गया, एन आ गया। अब बस सॉल्व कर देना है आपको इसमें फॉर्मूले में रख करके कि क्या है, पी इक्वल्स टू आर तो लेना ही लेना है आपका, बस यहाँ पर आपके पास में जाएगा वन प्लस आई, आई क्या है आपके पास में, आई आपका सात परसेंट है, तो आपके पास में zero point zero seven raise to power minus M, तो माइनस एम मतलब कि माइनस का सिक्स, और ब्रैकेट बिल्कुल सेम चला जाएगा आपका जो प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला होता है, one minus one plus zero point zero seven और raise to power minus N, N क्या आपके पास है माइनस टेन और अपॉन में आई, आई क्या आपका zero point zero seven, this one. तो कभी भी present value of deferred annuity निकालोगे तो आप ऐसे निकालोगे, ध्यान रखिएगा। क्लियर है?
एम क्या होता है? फर्स्ट पेमेंट कितने समय बाद जा रही है? फर्स्ट पेमेंट ही, खैर उसने कहा था मैं आपको हर साल इंस्टॉलमेंट पे करूंगा और ऐसा मैं सोलह साल तक करूंगा, और फर्स्ट पेमेंट ही सात साल बाद जा रही है, तो एम क्या है? फर्स्ट पेमेंट जितने समय बाद जा रही है उसमें माइनस वन हमारा एम होता है। तो मैंने यहाँ पर लिखा था आपके एम के बारे में, क्या लिखा था मैंने आपके एम के बारे में? एम के बारे में लिखा था मैंने फर्स्ट पेमेंट माइनस वन, पर एन क्या लिखा था? टोटल पीरियड माइनस में एम। ठीक है जी, तो इस फॉर्मूले को रिवाइज करे हुए ना तो क्वेश्चन एकदम से क्लिक करोगे आप, हो जाएगा भैया क्वेश्चन। चलिए, सिंकिंग फंड क्या होता है? कुछ नहीं होता है सिंकिंग फंड। अब देखिए जरा यहाँ पर एक क्वेश्चन होगा आपका सिंकिंग फंड का, कुछ नहीं है इसलिए अलग से करवाने की जरूरत पड़ी नहीं, मैं थोड़ा क्वेश्चन दिखा दूं आपको। हाँ जी बच्चे, चलिए ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है, लेटेस्ट क्वेश्चन है ये। अब मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की थोड़ी प्रैक्टिस करवा देता हूँ। आज आपको बस पर्पस ये था कि थोड़ा सा डेफर्ड एन्युटी के बारे में पता लग जाए, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ एन्युटी पता लग जाए, एन्युटी ड्यू क्या होता है पता लग जाए आपको, एन्युटी के ऊपर जो कन्फ्यूजन थी वो दूर हो जाए आपकी। अब जैसे कि आपसे एक सवाल मैं पूछूं, आप बताइए कौन सा सवाल है, ये पिछले साल आया हुआ है पेपर में, ये सवाल कौन सा है जरा आप खुद बताएं। A house is sold for the rate five lakh rupees down payment and the ten semi annual payment of rate fifty thousand rupees. तो डाउन पेमेंट तो पांच लाख का हो ही गया है, ये तो छोड़ दो आप, जो पेमेंट हो गया। इसके बाद डिसाइड करा एक घर जो है वो बेचा गया जिसमें कि डाउन पेमेंट पांच लाख का तो हो गया भैया। अब आगे का मैंने बोला भैया नहीं दे पाएंगे इतना सारा पैसा, किस्त थोड़ी बांध दो हमारी, तो भैया आगे का पचास हजार रुपये आपका जो है आ, हर साल का एनुअल आपके इंस्टॉलमेंट मेरी बांध दी, लेकिन भैया जब उसने किस्त बांधा है तो बदले में उससे ब्याज भी चार्ज करेगा, सो मैं रेडी हो गया। Each fifty thousand each installment, the first due in a three year payment, find the cash price of the house if money is the rate twenty percent compounded semi annually. चलिए क्लियर है, तो payment and the ten semi annual payment, ठीक है, क्लियर है जी। तो आपके पास में बीस परसेंट आपका ये क्या कर रहा है, जरा ये बताइए क्वेश्चन किस चीज का है, जल्दी क्विक रिस्पॉन्स करेंगे और जल्दी से मुझे बताएंगे ये क्वेश्चन किस चीज का है। Present value of ordinary annuity, present value of, चलो करो, करके बताओ जल्दी से, फटाफट जल्दी से, जल्दी से करेंगे आप, करो भाई जल्दी से। हाँ जी करें जी। देखिए बच्चे, कभी भी डाउन पेमेंट कहीं बता दे कैश प्राइस क्या, तो प्रेजेंट वैल्यू पे लाने की बात कर रहा है। चलिए डाउन पेमेंट तो आपका हो गया सो हो गया, बाद की बात है। ये पैसा तो भैया आप दे चुके हो उसको, कितने दे चुके हो उसको आप? पांच लाख रुपए दे चुके हो।
क्लियर है? Down payment and ten semi annual payment of the rate fifty thousand rupees each. ठीक है, आपने बोला कि सेमी एनुअल पेमेंट मतलब कि आपका हर छः महीने में आप जो है पचास हज़ार रुपये की किस्त उसको दोगे, ठीक है ना, क्लियर है। और आपके पास में, अ, रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑलवेज साल का ही दिया हुआ होता है। Find the each price of the house. अब रेट ऑफ इंटरेस्ट आप देखेंगे तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका बीस परसेंट है, ये तो साल का है ना। जब आप सेमी एनुअली कर रहे हैं तो सिक्स मंथ में आ रहे हैं और बात बारह महीने की हो रही है तो वन बाय टू हो गया, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट को ही वन बाय टू करेंगे। अभी कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है भैया, क्लासेस देखिए सारी की सारी, और आप लोगों ने देख रखा है, जो नए बच्चे देखेंगे वो क्लास को जरूर देखिएगा। तो टेन परसेंट आपका हो गया और यहाँ पर आप आई इक्वल्स टू क्या करेंगे, जीरो पॉइंट वन जीरो कर देंगे, ठीक है, क्लियर है। अब आपके पास में यहाँ पर, अ, प्रेजेंट, अब क्या कह रहा है कि तीन बार पेमेंट फेल हो गई है, अ, कितने में से आपकी कितनी पेमेंट करनी थी, दस पेमेंट करनी थी, तो तीन पेमेंट तो आपकी फेल ही हो गई है। तो उसके बाद आपके पास में क्या होगा, तो यहाँ पर आपके प्रेजेंट वैल्यू, और पूछ क्या रहा है कि अगर मैं किस्त पे ना लेकर के घर, अगर मैं कैश में लेता तो कितना पड़ता। तो भैया जो पचास हजार रुपये आप दे रहे हो ये, इसमें तो भैया इंटरेस्ट भी इंक्लूड है, इंटरेस्ट हटाओ और डेफर्ड पेमेंट हो गया आपका। तो ये कैसे करोगे, एम इक्वल्स टू क्या होगा, फर्स्ट पेमेंट कब गया आपका, the first due is in a three years payment, तीन साल के पेमेंट पर। तो आपके पास में ये मालूम पड़ गया कि एक साल में दो पेमेंट जा रहा है, क्लियर है। For the first payment is due in a three years payment. तो यहाँ पर आपको मालूम पड़ गया एक साल में कितनी पेमेंट जा रही है आपकी। तो बच्चे एक साल में आपकी दो पेमेंट जा रही है, ठीक है, एक साल में पेमेंट आपकी दो जा रही है, तो तीसरे साल तक पेमेंट आपका ड्यू रहा। तो एम इक्वल्स टू तीन साल, एक साल में दो पेमेंट जा रही है, तो मतलब सिक्स पेमेंट की बात कर रहे हैं। तो सिक्स पेमेंट आपका, आपने फर्स्ट पेमेंट करा, इसमें माइनस वन कर दोगे अगर आप, सिक्स माइनस वन कर दोगे अगर आप, क्योंकि हर साल दो, तो बात करता है तीन साल की, तो मतलब कि छः पेमेंट ड्यू हुई आपकी, तो माइनस वन कर दो तो पाँच, और एन इक्वल्स टू, तो टोटल कितने पेमेंट की बात हुई थी हमारी, तो total down payment of the ten annual payment of the rate fifty, ten semi annual payment of rate fifty thousand rupees is the first due in a three years payment. Find the each price of the house of the money about twenty percent compounded semi annually. तो यहाँ पर कितने साल के लिए पैसा लिया है इसने, आर फिफ्टी थाउजेंड है आपका। क्वेश्चन में एक चीज़ क्लियरिटी नहीं डाली हुई है, कितने साल के लिए पैसा है आपके पास में। एम इक्वल्स टू तो आपका फाइव हो गया, क्वेश्चन मेरे सामने ये है नहीं तो मैं इसको चेक कर लेता हूँ। हाँ ये पहले क्वेश्चन हमने कर रखा है, लेकिन आ, वो उसमें मिक्स करा था हमने। चलो क्वेश्चन में देख रहे हैं कितने टाइम के लिए ड्यू है ये, ठीक है जी। कोई टाइम स्पेसिफिक मेंशन नहीं है, but N equals to ten use करेंगे हम, ट्वेंटी हो जाएगा, टेन ईयर होना चाहिए था यहाँ पे। तो फिर मैं यहाँ पे करता टोटल पीरियड ट्वेंटी हो जाता, twenty minus five ten fifteen use कर लेता। बट देखते हैं एक बार कि क्या है भैया, क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। बट आप एक बार एन इक्वल्स टू फाइव यूज करोगे, ten fifty five down payment and ten semi annual payment of rate fifty thousand rupees. तो टेन माइनस, जरा इससे करके देखो, ten minus five equals to five कि टोटल पेमेंट दस है, उसमें से पाँच आप माइनस कर दो पाँच। अब अपना फॉर्मूला लगा दो उसी का और उससे करके दिखाओ जरा एक बार क्वेश्चन, ठीक है, करके जरा चेक करो, करोगे? फॉर्मूला है ना आपके पास में, R equals to one plus I, इसी से करो जरा, power minus M present value का, R equals to one plus I raise to power minus M one minus one plus I raise to power minus N upon I, this one. इसमें अप्लाई करके जरा सॉल्व करना, सॉल्व कर लेना। आइए सिंकिंग फंड का क्वेश्चन कैसा होगा उसकी बात करते हैं। जरा सिंकिंग फंड का क्वेश्चन देखेंगे। A machine cost a company 52,000 rupees and its effective life is estimated to be 12 years. A sinking, uh, fund, find any fund is created for the replacing the machine by a new model at the end of the its lifetime. When its, uh, scrap realize a sum of the 5,000 rupees only. Uh, the price of the new model is estimated to be the 25% higher than the price of the present one. तो आपके पास में find the amount should be set aside at the end of the each year out of the profits for the sinking fund if the accumulate at the 10% effective. Question क्या है, क्वेश्चन समझिए आप बच्चे। सवाल ये है कि मेरे पास में, मेरे पास में एक मशीन है, मेरे पास में एक मशीन है और मुझे मालूम है कि 12 साल में इसकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ख़त्म होते होते भी ये पाँच हज़ार रुपये मुझे स्क्रैप वैल्यू दे जाएगा। तो मुझे जब मेरी मशीन के बारे, अब जब ख़त्म हो जाएगी तभी थोड़ी सोचूँगा उसके बारे में, ख़त्म होगी नई मशीन लाओ, कहाँ से इतना सारा पैसा जुटाएँगे। तो कभी भी कोई फर्म, कोई कंपनी जब मशीन लगाती है तो स्टार्टिंग में ही प्लान कर लेती है इसकी लाइफ इतनी है, स्क्रैप वैल्यू इसकी ये होगी, तो उसके बाद जब इसको रिप्लेस करेंगे तो उसके लिए पैसा शुरू से ही सेविंग करना शुरू कर देते हैं। जैसे होता है ना कि, कि घर बनाना हो, बेटी की शादी करनी हो तो शुरू से माँ बाप पैसा जोड़ते रहते हैं ना, उसी तरीके से एक कंपनी भी एक नई मशीन लानी पड़ेगी, बारह साल के बाद तो लानी पड़ेगी, आज तो ले आए तो बारह साल के बाद इसको रिप्लेस करना है तो उसके लिए पैसा आज से ही जोड़ना शुरू करना पड़ेगा। तो ये कहीं ना कहीं ये एक तरीके का आपका सवाल, किस चीज़ का सवाल आपका बन गया, ये क्वेश्चन आपका एक वैसा क्वेश्चन बन गया है कि आपके पास में एक आप आरडी टाइप का कि आप हर महीने कितना आप जोड़ें। तो पहले आप देखिएगा जो मशीन आप बारह साल बाद रिप्लेस करेंगे, तो जो न्यू मशीन आप लेकर के आएँगे, क्या कहता है न्यू मशीन के बारे में, जो न्यू मशीन होगी ना वो ओल्ड मशीन, क्लियर है, और प्लस ओल्ड मशीन का कितना पच्चीस परसेंट, मतलब कि zero point two five new machine का price of new machine, price of new machine क्या होगा, क्या साफ कह रहा है the price of new model is estimated to be fifty percent higher than the price of the present one. तो जो प्रेजेंट वन की प्राइस क्या है, फिफ्टी टू थाउजेंड है, प्लस जो इसकी प्रेजेंट वैल्यू है उसका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, प्राइस बढ़ चुकी होगी। तो सॉल्व कर लीजिए आप इसको, fifty two thousand, fifty two thousand into one point two five, तो ये आपका पैंसठ हज़ार रुपये उस समय जब मैं ख़रीदने जाऊंगा, आज से बारह साल बाद नई मशीन रिप्लेस करूंगा, तो वो मुझे बावन हज़ार की नहीं पड़ेगी, उसमें प्राइस पच्चीस परसेंट बढ़ चुका होगा। तो इसका प्राइस पच्चीस परसेंट बढ़ने का मतलब होता है कि वो तो रहेगा रहेगा, प्लस इसका पच्चीस परसेंट और बढ़ जाएगा, तो पैंसठ हज़ार की ये चीज़ हो जाएगी। अब पैंसठ हज़ार की चीज़ हो जाएगी तो बट कोई बात नहीं, मुझे पाँच हज़ार तो ये दे ही देगा स्क्रैप वैल्यू, तो माइनस कर लो। तो मुझे और अरेंज कितने पैसे करने हैं, मुझे बस साठ, भैया पुरानी मशीन पाँच हज़ार तो दे ही देगी जब, तो मुझे अरेंज साठ हज़ार रुपये करना है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? तो बस मुझे यहाँ पर क्या करना है, साठ हज़ार रुपये यहाँ पर मुझे बस अरेंज करना है। तो अब सवाल ये है कि सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ मुझे अरेंज करना है, तो मेरे को हर साल क्या मेरी इंस्टॉलमेंट होनी चाहिए, तो मेरी हर साल की इंस्टॉलमेंट क्या होनी चाहिए, तो उसको तो आप ऐसे भी कर सकते हो। इंस्टॉलमेंट का फॉर्मूला क्या आता है, S equals to R bracket one plus R one plus I raise to power N minus one upon I this one. तो आपके पास में यहाँ पर आपको कितने पैसे आपके पास में आपको आर निकालना है ना, बात समझिए आप। तो आपको वैसे भी मैंने इंस्टॉलमेंट वाला एक हिस्सा बताया है, याद है आपको? इंस्टॉलमेंट आप ऐसे मान सकते हो principal into I upon this, नहीं तो आप यहाँ से भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ से अमाउंट आपको बेसिकली कितना पैसा जो, जो, जोड़ लेना है आपको, सिक्सटी थाउजेंड जोड़ लेना है। क्लियर है जी। अब आपके पास में इक्वल्स टू आपको आर फाइंड करना है वन प्लस आई, आई आपको क्या, उस पर जो पैसा आप जमा कर रहे हैं उस पर आपको दस परसेंट ब्याज मिलेगा, तो आपके zero point one zero raise to power N कितने साल के लिए, बारह साल के लिए, minus one zero point one zero. अरे भैया इसको सॉल्व करके डिवाइड कर देना, अगर आप नया फॉर्मूला याद नहीं करना चाहते हैं ना इंस्टॉलमेंट का, तो जो पुराना आपको पता है ना उसी से आप बना देंगे। क्लियर है जी। तो भाई ये रिजल्ट जो भी आएगा इसको आप साठ हज़ार से डिवाइड कर देंगे। क्लियर है जी। अब ये कुछ सवाल आपके पेपर में आया हुआ था। Mister X purchase a house for rate the five lakh rupees, he agrees to pay for the house in a ten equal installments. भैया क्या करा, एक्स ने परचेज करा है एक हाउस पाँच लाख रुपए में और वो तैयार हो गया कि he agrees to pay the house in a ten equal installment at the end of the each year. If the money worth rate आठ percent effective, what would be the size of the each installment. तो आपको यहाँ पर इंस्टॉलमेंट कैसे निकालते हैं सिखाया, और वो भी end of the each year के इंस्टॉलमेंट कैसे निकालेंगे आपको। If installment is paid at the beginning of the year, तो इंस्टॉलमेंट बिगिनिंग में कैसे निकालेंगे आपको। क्लियर है जी। और find the amount of this annuity, तो अमाउंट ऑफ दिस एन्युटी कैसे निकालोगे भैया, पाँच लाख रुपए है और दस इक्वल पेमेंट में, तो पचास हजार रुपए बेसिकली आपके पास में आ गया। और इस पचास हजार रुपये को जमा करोगे और हर बार आपको अगर आठ परसेंट मिलता है तो इस पचास हजार का आपका अमाउंट क्या होगा, तो आपको पचास हजार रुपये रखना है, क्योंकि पाँच लाख तो पूरा पैसा हो गया आपने जो चीज़ ली है। क्लियर है। अगर आप इसको इंस्टॉलमेंट में बनाते हो तो दस इंस्टॉलमेंट आपके पास पे, आपके पास में पचास पचास हज़ार रुपये रख लेते हैं। तो अगर पचास पचास हज़ार रुपये अगर मैं सेविंग करूंगा अपने बैंक में दस परसेंट के हिसाब से, तो अमाउंट कितना बन जाएगा। Find the amount of this annuity. What happens in above the three cases if the Mister X makes down payment एक लाख। अगर एक लाख रुपए डाउन पेमेंट हो गया तो फिर पाँच लाख में से एक लाख डाउन पेमेंट अगर हो जाता है आपका, एक लाख रुपए डाउन पेमेंट हो जाता है, तो बचता कितना है आपके पास में, आपके पास में बच्चे पैसा बचता है चार लाख रुपए। तो बस आपको फिर यही तीनों जो आंसर्स आपको है ना, यही तीनों आंसर आपको चार लाख के ऊपर करना है। चार लाख की किस्त बना देनी है, चार लाख डिवाइडेड बाय दस तो आपके पास है चालीस हज़ार रुपये। चालीस हज़ार रुपये का आपका जो है आठ परसेंट के हिसाब से आपको अमाउंट निकाल लेना है। और आपके पास में जब beginning of the each year होगा ना, तो जो पावर आपके पास यूज होता है इंस्टॉलमेंट में, उस पर आपके पास में एन प्लस वन यूज़ होगा। यहाँ पर पावर सिर्फ आपके पास में जब इंस्टॉल इसमें एन और यहाँ पावर आपका एन प्लस वन यूज़ होगा। क्लियर है जी? क्लियर है जी? कोई डाउट? तो ये कुछ क्वेश्चंस आपके थे, ये मैंने करवा दिया है। मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि आप इंस्टॉलमेंट कैसे बनाते हैं, वो फॉर्मूला दिया मैंने। अगर बिगिनिंग में आपका है तो वहाँ पर एन की जगह एन प्लस वन रख देना है। Same formula as it is जो यहाँ फॉर्मूला है यहाँ भी यूज होगा, बस एन प्लस वन होगा। और find the amount of the annuity, आपका पाँच लाख था तो दस इंस्टॉलमेंट पचास हज़ार रुपये, और आपका आठ परसेंट से आप ले लो और इसका आप अमाउंट ऑफ एन्युटी का फॉर्मूला अप्लाई कर दो। क्लियर है जी? और डाउन पेमेंट कर दोगे तो चार लाख रुपए आप अपना आपके सवाल में आ गया। अब चार लाख रुपए आप जो जैसे आपने फर्स्ट सॉल्व करा था वैसे ही, जैसे सेकंड सॉल्व करा था वैसे ही, चार लाख रुपए लेकर के जैसे थर्ड सॉल्व करा है आपने वैसे ही आपको तीनों केसेस सॉल्व करने हैं चार लाख पे। टोटल छः सवाल बन गए यहाँ पर। टोटल छः नहीं, अब एक दो तीन चार, हाँ टोटल छः सवाल है, तीन तो ये हो गए और इस पर तीन सवाल हैं आपके, तो छः सवाल हैं। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो गया है, फॉर्मूला आपके पास में, आपके हाथ में, सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए, उसको मेमोराइज कीजिए। मेथड टू फाइनेंस में इस शीट से ज़्यादा कुछ भी नहीं है, लेकिन बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिएगा आप टेन ईयर में से। ठीक है जी, क्लियर है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लासेस में। कल बेसिक आपका कैलकुलस का पार्ट होगा। कैलकुलस में एग्जाम ओरिएंटेड ही हम पढ़ेंगे। आपके पांच सवाल हैं, पांच सवाल में से आपके पास में मैं पहले बता चुका हूं कि एक आपके पास में मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट से सवाल होगा, चॉइस में मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट्स का ही होगा, क्वेश्चन नंबर वन होगा, वो हो चुका। ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच आपका मेथड टू फाइनेंस में होगा, mathematics of finance में से, और उसके चॉइस में mathematics of finance का ही होगा, तो ये क्वेश्चन भी आपका हो गया। एक क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका लीनियर प्रोग्रामिंग का होगा, तो वो भी आपका हो चुका। तो पांच में से तीन सवाल आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अगर आपका आज ही पेपर हो जाए तो। लेकिन आप इसकी प्रैक्टिस टेन ईयर से कर लीजिएगा। मेरी कोशिश है अगले दस दिन के अंदर मैं क्वेश्चन नंबर फोर जो आपके पेपर में आता है, एवरेज कॉस्ट, मार्जिनल कॉस्ट, वो मैं आपको करवा दूं, जिससे क्वेश्चन नंबर फोर आपका अगले आठ सात दिन के अंदर प्रिपेयर हो जाए। सिर्फ मेरे पास में एक क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री, बस एक क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री जो आपके पेपर में आता है, वो हम जो है उसको हम रनिंग कर देंगे। क्लियर है? उसमें बीस दिन लग जाए, दस दिन लग जाए, पंद्रह दिन लग जाए, बट हमारा रिस्क एक ही सवाल का रहेगा, चार सवाल आपके कर करके साइड कर दिए गए हैं। बात समझ गए? हाँ, लीनियर प्रोग्राम में बस उतना ही है, आप टेन ईयर से प्रैक्टिस करेंगे ना, सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे। आप प्लीज़ टेन ईयर्स पे जाइए, कुछ भी मत कीजिए, टेन ईयर से प्रैक्टिस कीजिए, बार बार कह रहा हूँ ये बात। पेपर पूछने का तरीका, सवाल सब कुछ सेम वही होगा, कुछ भी नया नहीं होगा। आपको टेन ईयर से बच्चे कैसे कर रहे हैं, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार बारह, बिल्कुल गलत तरीका है। नहीं भाई, दो हज़ार बाईस में देखो कोई पेपर था ऐसे, पहले आपको फर्स्ट नंबर पे यही करना है। दो हज़ार इक्कीस देखो, दो हज़ार बीस देखो, दो हज़ार उन्नीस देखो, तो फर्स्ट नंबर पे बाईस को उठाना है, फिर इक्कीस का उठाना है, फिर बीस का, फिर उन्नीस का, ऐसे उठाओ आप। और बस आपको इस तरीके से पांच साल बैक में जाकर के कर लो मेरे भाई, पूरा पेपर आपका सेम होगा, एज इट इज होगा, कुछ भी चेंज नहीं होगा। इवन आपके पांच में से तीन सवाल में तो डिजिट भी आपको सेम मिल जाएंगे। मैं बार बार आपको बात कह रहा हूं। ठीक है जी, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।